नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का SANSKRITI IAS YouTube channel पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर असम में प्लांट किए गए 24 बमों के बारे में, जो बहुत ही चिंता का विषय है। सभी चीज़ों को समझते जानते हुए आगे से बढ़ते हैं। तो देखिए, न्यूज़ हमारी यह कह रही है कि स्वतंत्रता दिवस की सुबह अलग-अलग मीडिया हाउस के पास में इंफॉर्मेशन जाती है, मेल जाते हैं। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये भेजी जाती है ULFA आई या ULFA इंडिपेंडेंट प्रतिबंधित आतंकी संगठन के द्वारा। यह संगठन मीडिया को इन्फॉर्म करता है कि असम राज्य के अंदर हमने 24 बम प्लांट किए हैं, अब जाओ लोगों को बचा सकते हो तो बचा लो, आपकी अपनी मर्जी है। ये बम अलग-अलग टाइमिंग पे फटने थे, लेकिन तकनीकी विफलता के कारण ये बम नहीं फटे, लेकिन उसके बावजूद चिंता के अनेक विषय हमारे सामने ये बम छोड़ गए हैं। ऐसी आदत है आतंकी संगठनों की कि ये पहले शांति से बम प्लांट करते हैं और बम प्लांट कर देने के बाद में फिर ये इन्फॉर्म करते हुए बताते हैं कि आपके लोगों की जान खतरे में, अगर बचा सकते हो तो बचा लो, वरना आपकी मर्जी है। और 24 बम अगर फटते तो ये वास्तव में कई लोगों की जान लेकर के जाते, इसमें कोई दो राय नहीं है। हालांकि इनकी ही गलती के कारण, तकनीकी विफलता के कारण सभी चीज़ें ठीक रहीं, इसके लिए हम वास्तव में ईश्वर के शुक्रगुजार हैं। अभी चीज़ें हमारी क्या कह रही हैं यह भी समझ लेते हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेने के बाद। दरअसल SANSKRITI IAS ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आपके लिए खास ऑफर शुरू किया था, जिसकी वैधता 10 से 17 अगस्त है। इस ऑफर में आपको सभी upsc और पीसीएस कोर्सेज पर 75% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है। इसमें शामिल कोर्सेज की लिस्ट भी आपके सामने है, सभी upsc कोर्सेज यहाँ हैं, सभी पीसीएस कोर्सेज यहाँ हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी को अच्छा करने के लिए कोई भी कोर्स ले सकते हैं। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप लोग nine triple five one two four one two four पर कॉल कर सकते हैं और अपनी क्वेरी को रिजॉल्व करा सकते हैं। ठीक है, तो ऑफर की जुड़ी हुई सभी चीज़ें जो हैं वह जल्द ही समाप्त हो जाएंगी, तो आप लोग इसको ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं, चीज़ों को समझते हैं। प्रतिबंधित आतंकी संगठन United Liberation Front of Assam I या इंडिपेंडेंट, इन्होंने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राज्य में 24 बम प्लांट किए थे। अब ये 24 बम जो प्लांट किए थे इन्होंने, इन्होंने प्लान किया था कि 9 बजे से 12 बजे के बीच ये बम अलग-अलग जगह पर फटेंगे, यानी कि भारत का स्वतंत्रता दिवस इनको खराब करना था, इन्होंने यह सोचा था। ये चाहते थे कि स्वतंत्रता दिवस के रंग में भंग पड़ जाए, लेकिन तकनीकी विफलता के कारण ये बम फटे ही नहीं। तो सभी चीजें व्यवस्थित रही। अब जो ये संगठन है, यही आतंकी संगठन लोगों से कह रहा है कि बम ढूंढवा दो। इसने क्या किया कि अलग-अलग जगहों की एक लिस्ट शेयर कर दी है, 19 जगहों की लिस्ट शेयर की है इसने लोगों के साथ में, और शेयर करते हुए कहा है कि हमने इन जगहों पर बम लगाए थे, अब आप लोग ढूंढ लो और ढूंढ के बम को निकाल लो। यानी कि पहले आए, प्लांट करके चले गए, प्लांट करने के बाद बम नहीं फटे तो खुद ही लोगों से कह रहे हैं कि निकाल लो ढूंढ करके, इन इन जगह पे लगाए थे। ये खुद तो सामने आ नहीं सकते, पता है कि सामने आएंगे पिटेंगे अलग, अरेस्ट अलग हो जाएंगे, सजा अलग होगी। तो इसी वजह से लोगों से कह रहे हैं कि भाई खुद ही चीजें निपटा लो। अब आप, ये स्थिति चल रही है इनके साथ में।
पुलिस ने इस पूरे घटनाक्रम के दौरान आठ बमों की खोज कर ली थी पाँच अलग अलग जिलों के अंदर। ये assam police की एक अच्छी अचीवमेंट थी, हालाँकि अभी बहुत सारी चीजें अधूरी रह भी गई थी। तो विस्फोटक सामान इन्होंने बरामद किए हैं, दो बम गुवाहाटी से, बाकी लखीमपुर, शिवसागर, नलबाड़ी और नगांव से इन्हें ये विस्फोटक पदार्थ मिले हैं। जिस समय ये विस्फोटक पदार्थ पुलिस को मिले तो पुलिस ने चीजों को देखा, जाना, समझा, तो पुलिस को पता लगा कि फटे क्यों नहीं। तो पुलिस ने सबको बताया भी कि ये फटे इसलिए नहीं क्योंकि इनमें जो फटने वाली सामग्री होती है वो फटने वाली सामग्री ही नहीं लगाई गई थी, यानी कि इन्होंने बम लगाए, दहशत फैलाई, चिंता फैलाई, लेकिन इसके अंदर जो विस्फोटक सामग्री थी वो थी ही नहीं। एक प्रकार से इनके बम फुस्सी थे। तो फुस्सी बम प्लांट तो इन्होंने कर दिए, लेकिन चीजें कुछ भी नहीं रही, चीजें व्यवस्थित रही। तो ये खुद पुलिस के द्वारा बताया गया है। अब फिलहाल स्थिति यह है कि इन्होंने एक ऐसा ही धमाका 2004 में किया था। 2004 में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भी इस प्रकार की घटना इन्होंने अंजाम दी थी। असम के धेमाजी में एक खेल ग्राउंड में स्वतंत्रता दिवस का कार्यक्रम हो रहा था, यहाँ पर इन्होंने बम प्लांट किया, वो बम फटा भी था और वह बम जब फटा था तो तेरह लोगों की जान इसमें गई थी, जिनमें दस बच्चे थे। बहुत ही दुखद घटना थी। तो इस प्रकार की घटनाओं के लिए जाना जाता है पहले से ULFA आई। अब जरूरी है कि थोड़ी बातें हम लोग ULFA आई या ULFA संगठन के बारे में भी जान लें। दरअसल ULFA नाम का एक संगठन वर्ष 1979 में सामने आता है सात अप्रैल के दिन। ULFA United Liberation Front of Assam. इस संगठन की स्थापना का उद्देश्य सिर्फ इतना था कि हम सरकार से लड़ झगड़ करके और सशस्त्र संघर्ष यानी कि हथियारों के साथ हम लड़ाई लड़ेंगे और लड़ाई लड़के असम को भारत से अलग कराएँगे और एक संप्रभु समाजवादी असम की स्थापना करेंगे। ये इनका मुख्य उद्देश्य था इस संगठन को स्थापित करने का। सभी चीजें ठीक चल रही थी 1979 से इनके लिए, यानी कि ये सरकार से संघर्ष कर रहे थे, आंदोलन करते थे, विद्रोह करते थे, लड़ाइयाँ करते थे। ये इस प्रकार की एक अराजक स्थिति असम में बना के रखे हुए थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि इसके अंदर लोगों की विचारधारा कुछ बदलने लगी, तो इसी वजह से 2012 में इस संगठन का विभाजन हो गया और ये दो भागों में बट गया। उसके बाद हम देखते हैं कि जो हमारे सामने आया ULFA एटीए और ULFA पीटीएफ, दोनों ही संगठनों के लीडर अलग अलग थे। जनरली होता है संगठन के अंदर भी संगठन बन रहे होते हैं, वही स्थिति यहाँ पर हुई। ULFA एटीए और ULFA पीटीएफ ये दो संगठन बन जाते हैं। फिर उसके बाद में ULFA एटीए पूरी तरह से अभी भी अपनी मांगों पर अड़ा हुआ था और सरकार के विरोध में था। ULFA पीटीएफ थोड़ा सा पोलाइट हो गया था, लिबरल हो गया था। तो ULFA एटीए इसको संभाल रहा था परेश बरुआ। सरकार से बातचीत के पूरा खिलाफ था। ये कहता था सरकार से बातचीत हमें करनी ही नहीं है, हम बस संघर्ष करेंगे और एक असम की स्थापना करेंगे जो संप्रभु समाजवादी असम कहलाएगा। अभी भी इनकी स्थिति वैसी की वैसी यथावत बनी हुई है। इन्होंने 2013 में अपना नाम बदल लिया। 2012 में विभाजन हुआ था, ULFA एटीए चल रहा था, इन्होंने 2013 में नाम बदल के ULFA आई या ULFA इंडिपेंडेंट अपना नाम कर लिया और कहा कि हम अपना संघर्ष जारी रखेंगे जब तक कि असम भारत से अलग नहीं हो जाता। और ये अभी भी उसी संघर्ष में लगा हुआ है, भारत में इसी वजह से यह संगठन बैन है।
दूसरा ULFA पीटीएफ है, इसने सरकार के साथ बातचीत बढ़ाई, रजामंदी दिखाई, चीजों में सहयोग के लिए इसने अपना रुझान प्रस्तुत किया, अपने विचार प्रस्तुत किए कि हम कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। तो ULFA पीटीएफ की स्थिति यह रही कि इनको संभाल रहा थे अरविंद राजखोवा। अरविंद राजखोवा पहले ही चीजों में कोऑर्डिनेट करने के लिए तैयार थे, सरकार से बातचीत कर ली, एग्रीमेंट कर लिया, कहा कि हम कोई भी विद्रोह नहीं करेंगे, संघर्ष नहीं करेंगे और सरकार से मिलजुल करके ही चीजें चलाएंगे। तो इसी वजह से इसको बैन नहीं किया गया है, इसकी सभी चीजें ठीक बनी हुई है, यह संगठन शांत हो गया। लेकिन ULFA आई अभी भी विद्रोही है और चीजें गड़बड़ कर रहा है देश भर में, जो हमें देखने को मिल रही है। चीजें क्लियर है। तो कई बार चीजें पूछी गई हैं ULFA आई से जुड़ी हुई या ULFA संगठन से जुड़ी हुई अलग अलग परीक्षाओं में, तो आप लोग आगे के लिए भी इसके लिए तैयार रहिएगा। एक प्रश्न आप लोग की स्क्रीन पर सरल सा प्रश्न है, कह रहे हैं कि United Liberation Front of Assam इसका गठन कब हुआ था? 1976, 1977, 1978 या 1979? आप लोग को अपना प्रश्न का उत्तर कमेंट में देना है और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो बाकी साथियों तक शेयर जरूर करना है, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है और ऐसी वीडियो के लिए बने रहना है SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल पे। जल्द मुलाकात होगी फिर कुछ नए विषयों के साथ, लेकिन तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.